नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको रिंग थ्योरी की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आज हम एक रिजल्ट प्रूफ करेंगे। रिजल्ट हमारा किस तरह से है, kernel F is an ideal of R. तो रिंग की शुरुआत में ही हमने बताया था कि इसमें जो आइडियल हैं वो एनालॉगस होते हैं ग्रुप में नॉर्मल सब ग्रुप के। वन यानी कि जैसे यहाँ पे ये kernel एफ आइडियल है आर का, तो वहाँ पे जो kernel एफ होता है वो हमारा होता है नॉर्मल सब ग्रुप ऑफ ग्रुप। और यहाँ पे आइडियल को भी हम इसी नोटेशन से लिखते हैं, kernel of F is ideal of R, इसीलिए लिखते हैं क्योंकि ये एनालॉगस होते हैं। जैसे यहाँ पे एम जेड जो है वो हमारा सबरिंग होता है जेड का, इसी तरह से ग्रुप थ्योरी में एम जेड जो है वो नॉर्मल सब ग्रुप होता है जेड का। तो अगर आपको ग्रुप थ्योरी में ज़्यादा इंटरेस्ट है तो वहाँ पे नॉर्मल सब ग्रुप पढ़े होंगे, तो वहाँ से हम ये चीज़ देख सकते हैं कि अगर कोई हमें स्पेशल यहाँ पे आइडियल मिल रहा है तो उस सॉरी स्पेशल अगर हमें कोई सबरिंग मिल रही है जो कि वहाँ पे अगर नॉर्मल सब ग्रुप हुआ करती थी तो वो यहाँ पे आइडियल हो जाएगी। तो ये एक ऑब्जर्वेशन है जो काम आ सकता है। अब इसका प्रूफ देख लेते हैं। Let F from R to R prime is homomorphism, then kernel F हमारा किस तरह से डिफाइन होगा, एक्स बिलोंग्स टू आर, ये आर हमारा रिंग वाला है, यानी ये वाला, ये हमारा रियल नंबर नहीं है, ठीक है, रिंग है। X belongs to R such that f of x is equals to zero, और ये ज़ीरो कहाँ का है, आर प्राइम का। Let x comma y belongs to kernel F. अब हमें चूँकि इसको आइडियल शो करना है तो आइडियल के लिए क्या क्या प्रॉपर्टी होती हैं। पहली प्रॉपर्टी क्या होती है, A minus B belongs to I, ideal अगर हमने आई को शो करना है। दूसरी क्या होती है कि for all R belongs to R, R A comma A R belongs to I, तब हम बोलेंगे कि आई जो है वो आइडियल है। अब यहाँ पे क्या है, हमने दो एलिमेंट ले लिए। पहले हमें क्या शो करना है, ये वाली प्रॉपर्टी। तो x और y अगर हमने kernel f में लिए हैं तो वो किस तरह के होंगे कि f ऑफ एक्स जीरो होगा, f ऑफ वाई भी जीरो होगा। F of x is equals to zero, f of y is equals to zero. अब एक चीज़ देखो, now f of x minus y, इसको हम क्या लिख सकते हैं, f of x plus minus y, इस तरह से लिख सकते हैं। अब चूंकि एफ हमने क्या ले रखा है, homomorphism ले रखा है, तो ये वा-, ये जो है इस तरह से लिख सकते हैं, f of x plus f of minus y. और यहाँ पे एक प्रॉपर्टी होती है homomorphism की कि f of minus x is equals to minus f of x.
तो ये क्या हो जाएगा, f of x minus f of y, और ये हो जाएगा एफ ऑफ एक्स क्या है ज़ीरो, एफ ऑफ वाई क्या है ज़ीरो। तो ये इम्प्लाई करेगा x minus y belongs to kernel F. तो अब हमारा पहली प्रॉपर्टी तो सेटिस्फाई कर गया। अब दूसरी वाली देख लेते हैं। Now for any x belongs to kernel F and R belongs to R. X अगर हमारा kernel एफ में है तो एफ ऑफ एक्स क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। अब हमें क्या शो करना है कि एक्स आर kernel एफ में है और आर एक्स kernel एफ में है। तो पहले एक्स आर के लिए देख लेते हैं। एफ ऑफ एक्स आर ये किसके इक्वल हो जाएगा, f of x into f of R, क्योंकि एफ हमारा क्या है, homomorphism है। ये हमारा क्या हो जाएगा, ज़ीरो के इक्वल हो जाएगा। एफ ऑफ आर को ऐसे ही लिखा रहने देते हैं, और zero into f of R ये क्या हो जाएगा हमारा ज़ीरो। रिंग की प्रॉपर्टी होती है कि अगर ए बिलोंग्स टू आर तो ज़ीरो इंटू ए जो है वो ज़ीरो होगा। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि एक्स आर जो है वो kernel एफ में बिलोंग करना है। इसी तरह से हम जो है आर एक्स के लिए भी देख लेते हैं। F of R x is equals to क्या लिख सकते हैं, f of R into f of x. F of x हमारा क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो f of R into zero is equals to zero, और ये इम्प्लाई करेगा R x belongs to kernel F, और इसको हम कहेंगे कि kernel F is ideal of R. तो इस तरह से जो है हम चीज़ों को देख सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।